खेसारी लाल यादव को जब पवन सिंह को बदनाम करना होता है, राजपूत और ब्राह्मण की लड़वाई लड़ाई करवानी होती है, तब खेसारी को ब्राह्मण याद आते हैं, तब उनको अपने गुरु कमलाकांत मिश्र याद आने लगते हैं। लेकिन आज जब गुरु पूर्णिमा है तब खेसारी को एक बार भी अपने गुरु की याद नहीं आई। खेसारी को जब पवन सिंह को जातिवादी बताना होता है, उनके टीम के लोगों पर सवाल खड़ा करना होता है, तब तुरंत खेसारी ये कहने लगते हैं कि ब्राह्मण इस संसार में सबसे श्रेष्ठ है, उनको ब्राह्मण का आशीर्वाद लगता है। लेकिन जब गुरु पूर्णिमा के दिन सही में अपने गुरु को याद करने का समय है तो उस दिन खेसारी एक बार भी अपने गुरु का जिक्र नहीं करते हैं। बात बात पर किसी के लिए भी लाइव आ जाने वाले, बिना मतलब का विवाद पैदा करने के लिए पोस्ट करने वाले खेसारी लाल यादव एक बार भी अपने गुरु का फोटो पोस्ट नहीं करते हैं, उनको याद नहीं करते हैं। लेकिन जैसे ही पवन की टीम के तरफ से कुछ गलती होती है और सामने वाला शख्स किस जाति का है, खेसारी यह तुरंत ढूंढ कर निकाल देते हैं। अगर वो आदमी ब्राह्मण निकल जाए तब तो खेसारी से बड़ा ब्राह्मण भक्त इस संसार में कोई नहीं होता है। एकदम खेसारी नगाड़ा पीटने लगते हैं कि पवन सिंह और उनके लोग ब्राह्मण का इज्जत नहीं करते हैं। अगर आप सोच रहे होंगे कि महेश पांडे के केस में ही खेसारी ब्राह्मणों की बात करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। खेसारी पहले भी ऐसा ही करते आए हैं। जब भी उनको ब्राह्मण के नाम पर विवाद पैदा करने का मौका मिला है, सहानुभूति बटोरने का मौका मिला है, खेसारी इसमें बिल्कुल भी पीछे नहीं हटे हैं। और आगे के वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे, समझेंगे कि कैसे खेसारी ब्राह्मण के नाम पर ढोंग करते हैं। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। वैसे तो खेसारी लाल यादव का जातिवाद से रिश्ता काफी पुराना है। खेसारी अपने आप को चर्चा में बनाए रखने के लिए हमेशा कंट्रोवर्सी करते रहते हैं और इस कंट्रोवर्सी के लिए जातिवाद उनका एक मुख्य हथियार है। पहले जब भी उनका इंडस्ट्री में कोई भी मनमुटाव होता था, कोई विवाद होता था, वो तुरंत इसको यादव और राजपूत की लड़ाई से जोड़ देते थे। और इसी चक्कर में आज इंडस्ट्री से बाहर आम जनता के बीच यादव और बबुआन की लड़ाई इतनी बढ़ गई है कि लोग जाति देखकर गाना सुनते हैं। इसके अलावा दो तीन दिन पहले खेसारी लाइव आते हैं और वह ब्राह्मण राजपूत की लड़ाई वाला कार्ड खेलने लगते हैं। खेसारी के एक करीबी यूट्यूबर जो पवन सिंह को गाली देता है, नीचा दिखाता है और खेसारी की तारीफ करता है, उसका पवन की टीम से विवाद होता है। पवन के तथाकथित भाई उसके साथ जबरदस्ती करते हैं, ऐसा महेश पांडे का कहना है। और तब खेसारी लाइव आकर ब्राह्मण राजपूत वाला कार्ड खेलने लगते हैं। वो इस मामले में सही क्या है, गलत क्या है, इस पर बात करने से ज्यादा बस यह कहते दिखते हैं कि हम ब्राह्मण का इज्जत करते हैं, ब्राह्मण को भगवान मानते हैं, ब्राह्मण के साथ गलत करने वाला कोई बच नहीं सकता है। उनकी पूरी कोशिश रहती है कि पवन सिंह को ब्राह्मण विरोधी दिखाया जाए। और यह पहली दफा नहीं था। इसके कुछ दिन पहले ही जब ऐसा कोई विवाद नहीं था, पवन सिंह की टीम किसी ब्राह्मण के साथ कुछ गलत भी नहीं कर रही थी, तब भी खेसारी का दो तीन इंटरव्यू वायरल हो जाता है, जिसमें वो सारे के सारे इंटरव्यू में वो कहते दिखते हैं कि इस इंडस्ट्री में अगर ब्राह्मण का सम्मान कोई करता है तो वो अकेला खेसारी लाल यादव ही है। खेसारी गिनती ये गिनवाने लगते हैं कि उनकी टीम में कितने ब्राह्मण हैं। वो खुद को कृष्ण बताते हैं और कहते हैं कि मैं ब्राह्मणों को अपने पास रखता हूं, उनका कल्याण करता हूं।
यहीं पर खेसारी कहते हैं कि हमको ब्राह्मण का आशीर्वाद हमेशा लगता है, इसीलिए हम उनको अपने पास रखते हैं। खेसारी कमलाकांत मिश्र का जिक्र करते हैं और कहते हैं कि आज मैंने जो कुछ भी सीखा है वह एक ब्राह्मण गुरु के कारण सीखा है, इसीलिए मैं ब्राह्मणों को अपने पास रखता हूँ। लेकिन पवन सिंह अपने पास ब्राह्मणों को नहीं रखते हैं, वो ब्राह्मण की इज्जत नहीं करते हैं, वो केवल राजपूतों को ही अपने पास रखते हैं। लेकिन आज जब गुरु पूर्णिमा है, पूरा भारत अपने गुरुओं को याद कर रहा है, तो जिस गुरु ने खेसारी को वो कला सिखाई कि आज वो फॉर्चूनर पर चलते हैं, जिस गुरु के सिखाए कला को उन्होंने बेचकर तमाम संपत्ति बना ली, जिसका घमंड खेसारी बार बार दिखाते रहते हैं, उस गुरु के बारे में खेसारी एक पोस्ट नहीं करते हैं। लंबे समय बाद दोपहर में तीन से चार बजे के करीब एक पोस्ट आता है जिसमें सामान्य रूप से गुरु पूर्णिमा की बधाई होती है, जो उनके किसी टीम वालों ने कर दिया होगा। दूसरी तरफ पवन सिंह सुबह सुबह अपने चाचा, जिनको वो गुरु कहते हैं, जिन्होंने पवन सिंह को गायकी सिखाई, जिनके देखरेख में पवन सिंह ने अपने कला को निखारा है, वो उनकी तस्वीर डालकर सबसे पहले गुरु पूर्णिमा की बधाई देते हैं। लेकिन खेसारी के तरफ से अपने गुरु कमलाकांत मिश्रा का फोटो तो दूर, एक बार उनका नाम लिखकर भी पोस्ट नहीं आता है। और यहीं से खेसारी की मंशा पर सवाल उठता है कि क्या खेसारी केवल विवाद पैदा करने के लिए ही ब्राह्मण का नाम लेंगे, केवल ब्राह्मण का फायदा उठाएंगे? जब उनको पवन सिंह को बदनाम करना होगा तभी उनको ब्राह्मण दिखेगा, बाकी समय वो अपने गुरु का नाम याद भी नहीं रखेंगे। बाकी आप लोग इस बात पर क्या सोचते हैं, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।